हेलो दोस्तों, welcome to A M electrical channel. Topic है हमारा आज का MCB. एमसी की फुल फॉर्म क्या होती है, क्या MCB क्या होती है और कैसे काम करती है। MCB का पूरा नाम है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। ठीक है, MCB क्या है, कैसे काम करती है। MCB एक ELECTRICAL स्विच है जो फ्यूज की तरह काम करती है। जब किसी सर्किट में करंट की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तब MCB अपने आप बंद हो जाती है। जब लगभग हर जगह फ्यूज के बजाय MCB को इस्तेमाल किया जाता है, MCB ओवरलोड के कारण बंद होने पर थोड़ी देर बाद हम इसे दोबारा शुरू कर सकते हैं, लेकिन फ्यूज हमें बदलना ही पड़ता है, जिस, जिसमें समय लगता है। इसी कारण फ्यूज किसी जगह MCB को बढ़ावा दिया जाता है फ्यूज की जगह। ठीक है, और आगे दोस्तों जैसे हमने इसमें बहुत सिंपल एग्जांपल लिया हुआ है, आपको अंदर का इमेज दिखाया हुआ है। सोलेनॉइड कॉइल होती है, इसके अंदर प्लंगर होता है, ट्रिपिंग लीवर होता है, बी मेटल होता है, इसके द्वारा ट्रिपिंग होती है। ठीक है, बिल्कुल आप देखोगे आप तो अच्छी लगेगी वीडियो। MCB के अंदर दो तरह से ट्रिपिंग होती है, जैसा कि हमने बताया MCB ओवरलोड करंट के कारण और शॉर्ट सर्किट के कारण। लेकिन इन दोनों ट्रिपिंग के लिए MCB में दो अलग-अलग चीज़ें लगाई गई हैं। जो पहले हम बात करते हैं ओवरलोड होने पर MCB कैसे ट्रिप करती हैं। जैसे कि आप इस फोटो में देख रहे हो, सोलेनॉइड कॉइल होती, कॉइल होती है, इसके अंदर प्लंगर होता है, ट्रिपिंग लेवर, लेवर होता है, बी मेटल होता है। बी मेटल के द्वारा ये होती है। ओवरलोड करंट ट्रिपिंग के बारे में पढ़ते हैं। MCB में एक बी मेटल स्ट्रिप होती है, जैसा कि मैंने आपको पहले दिखाया था, जो कि दो धातुओं में मिलाकर बनाई जाती है, जिनमें से एक धातु गर्म होने पर दूसरे के मुकाबले कम फैलती है। इसी कारण जब MCB पर करंट बढ़ता है तब यह बाईमेटल स्ट्रिप गर्म होने लगती है और जिसके कारण इसमें गली, इसमें लगी एक धातु कम फैलती है, दूसरी धातु ज़्यादा फैलती है। इसके कारण वह स्ट्रिप मुड़ जाती है, बैंड हो जाती है। मुड़ने के साथ साथ वह ट्रिपिंग लीवर को भी अपने साथ साथ खींचती है, जिसके कारण MCB ट्रिप हो जाती है। दूसरा है दोस्तों शॉर्ट सर्किट ट्रिपिंग। इसके बारे में हम जैसा कि आप फोटो में देख रहे हो, जैसे एनिमेशन दिख रहा है आपको, ऐसे ऐसे हो रही है, जैसे लीवर प्रेस हो रहे हैं। MCB किसी भी उपकरण में फॉल्ट आने पर भी किसी भी टाइप में जैसे शॉर्ट हो जाता है, किसी भी उपकरण में शॉर्ट शॉर्ट वायरिंग शॉर्ट हो जाती है तो MCB ट्रिप हो जाती है। इसका कारण यह है कि इसके अंदर लगी सोलेनॉइड कॉइल जब शॉर्ट सर्किट होता है तब MCB में लगी सोलेनॉइड कॉइल में बहुत ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड बनती है। इसके अंदर लगे प्लंगर को आगे की तरफ धकेलती है, ट्रिपिंग लीवर को इस धक्के से आगे चला जाता है, इसलिए MCB ट्रिप हो जाती है। जब आपको पता लग गया कि MCB ओवरलोड शॉर्ट सर्किट किसी में कैसे कैसे काम करती है, MCB को इस्तेमाल करने का सबसे बड़ा फ़ायदा शॉर्ट सर्किट के समय होता है। यह बहुत जल्दी कुछ ही कुछ ही मिली सेकेंड में ट्रिप हो जाती है, जिसके कारण हमारा नुकसान होने से बच सकता है। Types in MCB, type of MCB. MCB कितने प्रकार की आती हैं, जैसे आपने देखा होगा MCB के ऊपर टाइप लिखा हुआ आता है, जैसे पच्चीस सी आता है, बी आता है, डी आता है, एम्पेयर रेटिंग लिखी लिखी होती हैं। जैसे कि हम जानते हैं MCB का इस्तेमाल घरेलू औद्योगिक स्तर पर किया जाता है, इसलिए इसे अलग अलग प्रकार का बनाया जाता है। यह मुख्यतः पांच प्रकार की होती है, जिनकी सूची मैंने नीचे दी हुई है। इसको मैं आपको पढ़ के बताता हूँ अच्छे से जानने के लिए। हम इसका उदाहरण के लिए इस्तेमाल करेंगे। MCB full load current या रेटेड करंट दस एम्पियर मानेंगे। फिर टाइप बी में अगर किसी MCB का फुल लोड करंट दस एम्पियर है और वह टाइप बी MCB है, तो उसके अगर उसके अंदर से तीस से पचास एम्पियर करंट फ्लो हो जाता है तो MCB ट्रिप हो जाती है। टाइप सी में इसी तरह हम लेंगे। इसी प्रकार अगर टाइप सी का MCB है तो उसका फुल लोड करंट दस एम्पियर है तो पचास से सौ एम्पियर करंट फ्लो होने के होने के होने पर ट्रिप हो जाएगा। ठीक है, टाइप डी की बात करते हैं। इसी प्रकार अगर टाइप डी का MCB है, उसका फुल लोड करंट दस एम्पियर है तो वह सौ से दो सौ एम्पियर करंट फ्लो होने पर ट्रिप हो जाएगा। जैसे टाइप के वैसे ही टाइप जेड भी है। ठीक है सर। इन हाउस जो अपने घरों में यूज होने वाले MCB जो हमने जैसे नॉर्मल ये बनाई है लिस्ट, तो उस टाइप से आप ये यूज़ कर सकते हो। इसको देखने के बाद रेफ्रिजरेटर रेफ्रिजरेटर है, जैसे फ्रिज है हमारे घर पे एक सौ पैंसठ लीटर का है, दो सौ पचासी लीटर का है, उसके लिए हम डेढ़ एम्पेयर के M C B G type में लगा सकते हैं। ऐसे ही वॉशिंग मशीन है, रूम हीटर है, वाटर हीटर है, विद्युत प्रेस है, ELECTRICAL के ज़रिए माइक्रोवेव ओवन, एयर कंडीशनर में जैसे एक टन का है, डेढ़ टन का है, उसके लिए आप अलग अलग तरह की अलग अलग प्रकार की आप इसमें मैंने लिस्ट में दी हुई है, तो ये आप MCB लगा सकते हो। Thank you दोस्तों, आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे। Thank you.